हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूं बैंगन का भरता। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज इस baingan bharta की रेसिपी को शुरू करते हैं।
बैंगन का भरता बनाने के लिए मैंने लिया एक बैंगन। अगर वेट से मेज़र करें तो इसका वेट 350 ग्राम है। 2 मीडियम साइज के प्याज बारीक कटे हुए। मैंने यहाँ पे 2 छोटे टमाटर काटे हैं, आप चाहे तो एक बड़ा टमाटर यूज़ करें। हरी मिर्च 2 बारीक कटी हुई। अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे 1 छोटा चम्मच, मैंने इसे घिस लिया है दोनों को साथ में। धनिया पत्ता लेंगे 1/3 कप बारीक कटा हुआ। हींग हम लेंगे 1/4 छोटा चम्मच, ये ऑप्शनल है। जीरा हमें चाहिए आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर 1/3 छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1/3 छोटा चम्मच, जीरा पाउडर 1/3 छोटा चम्मच, धनिया पाउडर 1/3 छोटा चम्मच, Garam masala powder आधी छोटी चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार ले लेंगे। तेल हमें चाहिए 4 बड़े चम्मच। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस बैगन को 2-3 हिस्सों में ऐसे काट लेंगे। तो एक नाइफ से ऐसे स्ट्रेट कट करें। बैगन को ऐसे काटें कि वो अलग ना हो। ये देखिए, इससे दो फायदे होंगे कि एक तो बैगन भीतर से ख़राब है कि नहीं वो पता चल जाएगा, और दूसरा इसका एक अलग तरीका मैं बताऊंगी जो हमारे गांव में बैगन का भरता बनता है तो वो यूज़ होता है। तो यहाँ पे मैंने ये 2 हरी मिर्च और 3 लहसुन लिया है। हरी मिर्च को जो हमने कट किया उसके भीतर ऐसे डाल दें। ये ऑप्शनल है, अगर ये मेथड ना यूज़ करना है तो आप ना करें, लेकिन इससे बैगन के भरते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये मैंने 2 हरी मिर्च और 3 लहसुन इसके भीतर डाल दिया है। ये देखिए, आप चाहे तो इस बैगन को सिर्फ 1-2 कट लगा के प्लेन भी रोस्ट कर सकते हैं, हरी मिर्च और लहसुन की ज़रूरत नहीं है। तो अब चलते हैं, गैस ऑन करते हैं और उस पर ये छोटा स्टैंड रख दिया मैंने। अब हम ये जो बैगन है इसे इसके ऊपर रख के गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। अगर आपके पास ये फुल्का बनाने वाला स्टैंड है तो आप इसके ऊपर रख के बैगन को सेक लें, उससे ये बैगन और अच्छी तरह सिकेगा। तो ये मैंने छोटा वाला स्टैंड हटा दे रही हूँ इसे, और इसके ऊपर इस बैगन को रख दें और गैस का फ्लेम हम बढ़ा देंगे, मीडियम फ्लेम कर दें और मीडियम फ्लेम पे हम इसे अच्छी तरह चारों तरफ से रोस्ट होने देंगे। तो इसे ऐसे पलट पलट के सेकते रहें और आप देख सकते हैं कि बैगन जो है वो ऑलमोस्ट हो चुका है। तो एक बार फोक से हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए, भीतर से भी पक गया है। और लास्ट में हम इसका बेस थोड़ा अच्छी तरह पका लेंगे। ये देखिए, ये थोड़ा सा कच्चा लग रहा है। अब ये बैगन जो है वो चारों तरफ से अच्छी तरह पक गया है। तो गैस को ऑफ करके इसे निकाल ले प्लेट में और हम इसे पूरा ठंडा होने देंगे। बैगन जो है वो ठंडा हो गया है तो इसका छिलका निकाल लें।
और ये मैंने इसका छिलका निकाल लिया है। आप चाहे तो छिलका निकालने के बाद इसे वॉश भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि इसे वॉश ना करें, इसका टेस्ट थोड़ा कम हो जाता है। अब इसके पिछले हिस्से को ऐसे काट के निकाल दें और ये बैगन को हम एक बाउल में डाल देंगे क्योंकि हमें इसे मैश करना है। तो ये मैंने बाउल में डाल दिया। अब हम इसे अच्छी तरह मैश कर लेंगे। तो ये इसके भीतर लहसुन और हरी मिर्च भी आप देख सकते हैं जो ऑलरेडी रोस्ट हो चुके हैं। तो उसके साथ इस बैंगन को अच्छी तरह मैश कर दें। और ये मैंने इसे मैश कर लिया है। अब हम इसे अलग रख देंगे। ये देखिए। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। तो गैस पे मैंने एक पैन गरम किया है, तेल डाल दें। तेल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे और फिर हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा को थोड़ा सा पकने दें। फिर इसमें हींग डाल दें। हींग ऑप्शनल है, लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आता है। और फिर हींग डालने के बाद हम इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। मिला दें प्याज को। प्याज को हम 2 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। इसे पकने दें और 2 मिनट बाद हम देखेंगे कि प्याज जो है वो हल्का सा फ्राई हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, या फिर अगर घिसा हुआ यूज़ करें तो वो डाल दें। ये मैंने घिसा हुआ लहसुन अदरक डाल दिया। हरी मिर्च भी डाल देंगे। याद रखिए हमने बैगन के भीतर भी हरी मिर्च यूज़ किया है, तो यहाँ थोड़ा कम हरी मिर्च यूज़ करें। मिला दें इसे और आधे मिनट के लिए फ्राई होने दें और इसे छोड़ दें आधे मिनट तक पकने के लिए। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है। आधे मिनट बाद हम देखेंगे कि लहसुन अदरक भी प्याज के साथ अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। तो अब हम सूखे मसाले डालेंगे, तो उसके पहले गैस का फ्लेम लो कर दें। और अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर जितना आप तीखा खाते हैं, जीरा पाउडर डाल दें, धनिया पाउडर, और इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर दें। मसालों को हम आधे मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने देंगे ताकि मसालों का कच्चा टेस्ट जो है वो भरते में ना आए। तो इसे पकने दें आधे मिनट के लिए। आधे मिनट बाद हम देखेंगे कि मसाला भी अच्छी तरह फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे टमाटर डाल दें, मिला दें इसे। टमाटर को हम 2 से 3 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, या फिर इसे तब तक पकाएं जब तक कि टमाटर अच्छी तरह गल ना जाए। और ये आप देख सकते हैं कि टमाटर भी अच्छी तरह गल गए हैं इसमें। तो अब हम यहाँ पे ये मैश किया हुआ बैगन डाल देंगे, मिला दें इसे मसालों में।
और ये मैंने बैंगन को मसालों में अच्छी तरह मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक हमने अभी तक यूज़ नहीं किया था, तो नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। Garam masala powder भी डाल दें, धनिया पत्ता डाल देंगे। मिला दें इन तीनों को। गरम मसाला, नमक और धनिया पत्ता डालने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पे 1 मिनट तक लगातार भूनेंगे। तो गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया है। लगातार इसे चलाते हुए 1 मिनट के लिए भून लें। और ये मैंने अच्छी तरह भून लिया इसे। बस गैस को ऑफ़ कर देंगे क्योंकि हमारा भरता बन गया है, तो गैस को ऑफ़ कर दें। और सर्व करने के लिए हम इसे एक बाउल या प्लेट में निकाल लेंगे। और ये मैंने भरते को निकाल लिया है। थोड़ा सा धनिया पत्ता छिड़क दे ऊपर से, दिखने में अच्छा लगेगा। और ये हमारा बैंगन का भरता तैयार हो गया है। आप इसे रोटी या पराठे के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।